नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। इस वक्त की बड़ी खबर Raj Thackeray से जुड़ी हुई है। Raj Thackeray ने आज पुणे में एक महारैली को संबोधित की है और उद्धव सरकार पर जमकर निशाना साधा है। सभी की नजर इस बात पर टिकी थी कि अयोध्या के दौरे को Raj Thackeray ने क्यों रद्द किया, उसको लेकर क्या कुछ Raj Thackeray कहते हैं। तो Raj Thackeray ने कहा कि मैं डरने वाला नहीं हूं, मुझे किसी ने रोका नहीं है, मैंने अपने स्वास्थ्य कारणों की वजह से अपना अयोध्या का दौरा कैंसिल किया। अगर मैं अयोध्या जाता तो मुझ पे केस दर्ज किए जाते। इसी के साथ Raj Thackeray ने कहा कि मैं पीएम मोदी से यह अनुरोध करता हूं कि यूसीसी कानून और जनसंख्या नियंत्रण कानून को लागू किया जाए। साथ ही कहा कि इस पूरे मसले पे शरद पवार क्यों चुप है। तो काफी बड़े-बड़े बयान Raj Thackeray ने अपने इस रैली के दौरान दिए, उन बयानों पे चर्चा करेंगे और Raj Thackeray की इस रैली का इंपैक्ट क्या कुछ पड़ेगा, इसी पे चर्चा के लिए हमारे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. एक बार फिर से Raj Thackeray का वही अवतार, वही एटीट्यूड नजर आया। इस रैली का कितना इंपैक्ट पड़ेगा?
देखिए, Raj Thackeray ने आज फिर से ये बताया कि Maharashtra की राजनीति में वो कोई साइड हीरो नहीं है, बट वो लीड रोल में है। It is one of the leading party, a stakeholder in Maharashtra politics. इसलिए ये रैली और जितनी विशाल रैली थी, इससे एक बात तो साफ है कि शिवसेना के लिए Raj Thackeray एक बहुत बड़ी समस्या बन गए हैं और Uddhav Thackrey को जरूर कुछ न कुछ आउट ऑफ द बॉक्स जाकर के कुछ काम ऐसा करना पड़ेगा ताकि वो अपने शिवसेना को बचा सके, क्योंकि शिवसैनिक भारी संख्या में Raj Thackeray की तरफ टिल्ट कर रहे हैं। जो शिवसेना के जो वोटर्स हैं वो उधर टिल्ट कर रहे हैं। लेकिन आपने जो बताया, जो खबरों में है कि भाई वो जाने वाले थे 5 जून को अयोध्या और उन्होंने कैंसिल कर दिया। कैंसिल करने का कारण उन्होंने साफ-साफ बताया कि हेल्थ ग्राउंड है, उनका कमर में एक ऑपरेशन होना है और उस ऑपरेशन की वजह से वो वहाँ नहीं जा रहे हैं। लेकिन इस पे भी एक राजनीतिज्ञ की तरह इन्होंने पॉलिटिक्स कर दिया Raj Thackeray ने। Raj Thackeray उन्होंने कह दिया कि देखिए, अगर मैं तो चाह रहा था कि मैंने अनाउंसमेंट कर दिया और मैंने जब कह दिया कि मैं नहीं जाऊंगा तो मैं 2 दिन तक चुप रहा कि मैं ध्या-, देख रहा था कि भाई लोग क्या कहते हैं। तो उनका निशाना था Uddhav Thackeray शिवसेना के ऊपर कि असली हिंदुत्व, नकली हिंदुत्व, 10 तरह की चीज़ें। तो मैं ये देखना चाह रहा था कि उनका रिस्पांस क्या है और उन्होंने साफ-साफ बताया कि बहुत सारी समस्याएं हो जाती, लेकिन उनका बेसिक कारण यही था कि उनके कमर का एक ऑपरेशन होना है, इस वजह से वो नहीं जा रहे हैं। लेकिन इसमें उन्होंने एक बात और कही कि उनको एक ट्रैप की तरह फंसाया जा रहा था। और ट्रैप क्या था, खबरों में आपने देखा होगा कि भाई बीजेपी का एक लीडर जो है, नाम लेना भी उचित नहीं है, उतना बड़ा लीडर भी नहीं है, जिसने ये कह दिया कि भाई अयोध्या आओगे जब तक माफ़ी नहीं मांगोगे और हम उसका विरोध करेंगे। मैं आपको बता दूं, उस व्यक्ति का भारतीय जनता पार्टी में राजनीतिक करियर शून्य हो चुका है। वो इसलिए वो समाजवादी पार्टी की तरफ अब उनका रुख है, क्योंकि वो अपने पूरे खानदान को लेकर के वो राजनीति करना चाह रहे थे, खुद सांसद है और अपनी पत्नी के लिए, बच्चों के लिए, परिवार के लिए वो कुछ कुछ ढूंढ रहे थे। बीजेपी में कहाँ मिलता है ये सब, मिलता नहीं है। तो वो एक बागी तेवर, भारतीय जनता पार्टी की बातचीत चल रही है Raj Thackeray से। भारतीय जनता पार्टी में Raj Thackeray या किसी भी अलायंस पार्टनर या पोटेंशियल अलायंस पार्टनर के ऊपर बड़े-बड़े लीडर अपने मन से, अपने मन से बोल नहीं सकते। ये तो पार्टी के लाइन से अलग हट करके ये तमाशा करने में लगे हुए हैं। तो खैर उनका पॉलिटिकल करियर तो खत्म हुआ, लेकिन ये बात जानना ज़रूरी है क्योंकि ये मीडिया में इस तरह की चीज़ें फैलाई जा रही थी कि, कि बीजेपी वाले ही, कोई बीजेपी वाले विरोध नहीं कर रहे हैं। विरोध एक ऐसा व्यक्ति कर रहा है जिसका करियर भारतीय जनता पार्टी में बिल्कुल लगभग खत्म हो चुका है। अब वो सांसद महोदय ना अगली बार वो टिकट पाएंगे, ना उनके खानदान या उनके आसपास के किसी व्यक्ति को कोई भारतीय जनता पार्टी से कोई दायित्व उनको मिलने वाला है। तो ये क्लैरिटी होनी चाहिए। तो उन्होंने ये भी ठीकरा फोड़ दिया किसके ऊपर, Uddhav Thackeray के ऊपर। लेकिन इससे भी ज्यादा जो सबसे बड़ा जो मसला है वो मसला ये है कि Raj Thackeray एक मैच्योर्ड पॉलिटिशियन, उनका ये समझ लीजिए कि सेकंड इनिंग है ये, और जिन जिन तरह से वो मुद्दों को उठा रहे हैं, जो जो चीज़ें वो Uddhav Thackeray को घेरने के लिए कर रहे हैं, उसका जवाब Uddhav Thackeray की तरफ से नहीं मिल पा रहा है।
जी बिल्कुल, पूरे रैली में ये लाजमी था कि वो loudspeaker को को लेकर बोलेंगे, हनुमान चालीसा को लेकर बोलेंगे या उद्धव सरकार पर हमला बोलेंगे, लेकिन उन्होंने एक बड़ा बयान दिया, कहना है कि मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से ये गुजारिश करता हूं कि यूसीसी और जनसंख्या कानून लागू किया जाए।
अब ये देखिए क्या, this is a mark of a good politician. जनसंख्या कानून असम में, उत्तर प्रदेश में, उत्तराखंड में, मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी उन्हें लेकर के आ रही है। यूसीसी, यूसीसी भारतीय जनता पार्टी की जितनी भी राज्य की सरकारें हैं, चाहे वो असम हो, चाहे वो उत्तराखंड हो, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, ऑलरेडी वहां पे ये घोषणा कर दी गई है भाई हम राज्य स्तर पे यूसीसी लेकर के आएंगे। कहने का मतलब ये है कि दो ऐसे प्रमुख मुद्दे जिसको एंटी मुस्लिम पॉलिसी के रूप में देखा जाता है और जिसके ऊपर Uddhav Thackeray ने अभी तक कोई बयान नहीं दिया है। आप समझिए, एक तो आपने घेरा किस चीज के लिए, Capital TV के जो दर्शक हैं उनको ये बात समझ में आएगी, right from the beginning I have been saying this कि ये जो हनुमान चालीसा है वो हनुमान कोई भक्ति भाव नहीं है उसमें, वो तो एक पॉलिटिकल मसला ऐसा है कि जिसके ऊपर वो चाहते हैं कि Uddhav Thackeray को उस मुद्दे में ड्रैग करें और जिसमें वो फंस गए। भाई Navneet Rana के खिलाफ अब क्या कर रही है सरकार? कुछ नहीं कर रही, क्योंकि शरद शरद पवार ने कह दिया कि भाई इन सब के ऊपर मत जाओ, तुम्हारी किरकिरी होगी, इसके ऊपर बयान नहीं देना चाहिए। कांग्रेस पार्टी और एनसीपी तो हनुमान चालीसा पे कुछ नहीं कही और आप इसमें Uddhav Thackeray दलदल में धंसते चले गए कि ये देखो अजान को ज़्यादा प्रायोरिटी मिल रहा है और हनुमान चालीसा को जो पढ़ने वाले हैं उसको जेल में डाला जा रहा है। तो एक पॉलिटिकल मुद्दा आपने उठाया, लेकिन आज जो दो मुद्दे उठे, चाहे वो यूसीसी का हो या फिर जनसंख्या कानून का, ये दो मसले ऐसे हैं जिसको एंटी मुस्लिम एजेंडा के रूप में देखा जाता है कि भाई मुसलमानों के खिलाफ, हालांकि फ़ायदा इन दोनों चीज़ों से मुस्लिम समाज को ही सबसे ज़्यादा होगा, यूसीसी से सबसे ज़्यादा फ़ायदा मुस्लिम औरतों को ही होगा, लेकिन जो सेकुलर राजनीति, जो हिपोक्रिटिकल जो पॉलिटिक्स है हिंदुस्तान के अंदर में, वो इनका विरोध इसलिए करते हैं कि उनको लगता है कि भाई मुसलमान इससे नाराज हो जाएंगे, मुस्लिम वोट बैंक के ऊपर असर पड़ जाएगा। तो आपने क्या किया, आपने फिर से इन मुद्दों को उठाया और Uddhav Thackeray के ऊपर आपने एक जो कह सकते हैं कि वान चला दिया। अब Uddhav Thackeray को जवाब देना होगा। अगर आप ये कहोगे कि जनसंख्या कानून के फेवर में हम हैं तो शरद पवार और कांग्रेस पार्टी नाराज हो जाएगी। अगर आप कहोगे यूसीसी के फेवर में हम हैं तो शरद पवार और कांग्रेस पार्टी नाराज हो जाएगी। आप सेकुलर पार्टी बनने बन गए हो ये पता चलेगा, आपके हिंदुत्व के ऊपर सवाल उठेगा। तो ये चुन चुन कर ये मुद्दों को उठा रहे हैं। और अब आप देखिए, रैली खत्म हुई, उधर अचानक से कैमरा के सामने अवतरित होते हैं कौन? sanjay raut. क्या कहते हैं वो? उनसे पूछ रहे हैं सा, सारे लोग कि भाई ये बताओ कि भाई Raj Thackeray ये सब ये सब कह रहा है। वो कह रहे भाई मैं नहीं जानता ये सब चीज़। ये केंद्र सरकार के ऊपर चले गए, किस पे? डीजल और पेट्रोल के दाम के ऊपर। आप क्या करते हो, आपके पास जब अनकंफर्टेबल, ये समझिए कि आप बैटिंग कर रहे हो और सामने वाला बहुत ही फास्ट बाउंसर मार रहा है, आप खेल नहीं पा रहे हो, तो आप क्या करते हो, तो आप डक कर जाते हो, सारी चीज़ों को आप छोड़ देते हो। यही ये जो शिवसेना की तरफ से जो रिस्पांस आ रहा है Raj Thackeray के लिए कि Raj Thackeray के द्वारा उठाए गए सवालों को शिवसेना जिस हिसाब से डक कर रही है, वो आगे आने वाले समय में, खास करके बीएमसी के चुनाव में, वो बड़ा घातक साबित होने वाला है। और इन सारी चीज़ों में जो समझने वाली बात यह है कि Raj Thackeray उन मुद्दों को उठा रहे हैं जो भारतीय जनता पार्टी के प्रिय मुद्दे हैं, जिसे भारतीय जनता पार्टी देश भर में एन केन प्रकारेन लागू करने में जुटी हुई है। तो दो संकेत, एक तो Uddhav Thackeray के ऊपर हमला और दूसरी तरफ आप मतलब Raj Thackeray बीजेपी के क्लोज जा रहे हैं, वो एक अलायंस पार्टनर की तरह काम कर रहे हैं, ये भी संदेश आज उन्होंने दिया।
चलिए, एक आखिरी सवाल मेरा आपसे कि Raj Thackeray का अयोध्या दौरा तो रद्द हो गया, उन्होंने कारण भी बता दिया कि वो क्यों नहीं जा रहे हैं, लेकिन खबर है sanjay raut ने भी बताया है कि 15 जून को आदित्य ठाकरे के साथ उनके समर्थक जाएंगे अयोध्या दौरे, दौरे पे, तो इसका क्या मतलब निकाला जाए?
देखिए, वो जवाब है, अयोध्या आप नहीं जा रहे हो, हम जा रहे हैं, वो नकली वाले नहीं गए, असली वाले हम जा रहे हैं। दिक्कत क्या है कि शिवसेना को इस कॉर्नर में पुश कर दिया गया है कि जहां शिवसेना को ये बताने की जरूरत पड़ती है कि हम अभी भी हिंदुत्ववादी पार्टी हैं, जहां ये बताने की उनको जरूरत पड़ती है, ये साबित करने के लिए उनको माने एक्सरसाइज करना पड़ता है, अयोध्या जाना पड़ता है कि भाई हम अभी भी रामलला के मंदिर के फेवर में हैं। लेकिन एक सवाल का जवाब जो शिवसेना को देना चाहिए, जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, जब वहां जो, अ, फाउंडेशन स्टोन डाला गया प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से, सारे हिंदू संगठन ने, उन्होंने रैलियां निकाली, प्रभात फेरी निकाला, सारा कुछ हुआ। शिवसेना ने क्यों नहीं किया? शिवसेना की तरफ से कोई हर्षोल्लास, कोई शिवसेना की तरफ से कोई बड़ा फंक्शन आपको जाना चाहिए था। अगर हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे जीवित होते तो प्रधानमंत्री जो शिलान्यास कर रहे थे वहां पे, वहां वो सबसे बड़े वीवीआईपी गेस्ट बनकर के वहां पे वो मौजूद होते, उनके आशीर्वाद के बिना कुछ नहीं होता। लेकिन अब आप इसके पैरेलल देखिए, Uddhav Thackeray को अपने हिंदुत्व को साबित करने के लिए आदित्य ठाकरे को अयोध्या भेजना पड़ रहा है। तो ये अपने आप में बता रहा है कि Raj Thackeray के जाल में किस तरीके से शिवसेना उलझ गई है, Uddhav Thackeray फंसते चले जा रहे हैं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो Raj Thackeray ने महारैली की है, 15 से 20 हजार कार्यकर्ता उनके साथ, उनके समर्थक भी वहां पे मौजूद थे, जिन्होंने सीधा-सीधा उद्धव सरकार पर हमला बोला। Navneet Rana पर भी एक बड़ा बयान देते हुए Raj Thackeray ने कहा कि उनको क्यों रोका गया हनुमान चालीसा पढ़ने के लिए मातोश्री के बाहर, क्या मातोश्री एक मस्जिद है? तो ऐसे कई बड़े-बड़े बयान जो है Raj Thackeray ने दिए हैं। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, Capital TV.